Hi everyone, welcome to my channel. I am Simran Sahni and today I'll teach you class 11 English poem The Voice of the Rain written by Walt Whitman. तो Walt Whitman एक नेचर पोएट है और ये जो पोएम है हमारी Voice Of The Rain ये भी एक नेचर पोएम है। बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है ये। एक्चुअली इसमें क्या होता है कि हमारे पोएट जो है वो जो रेन है ना बारिश, उससे क्वेश्चन करते हैं कि तुम कौन हो। एंड टू पोएट्स अमेजमेंट क्या होता है, उन्हें बारिश जो है रिप्लाई कर देती है, ठीक है। तो अब इस पोएम में हम पढ़ेंगे दैट बारिश जो है उन्हें क्या बताती है, मैं कौन हूँ। तभी पोएम का नाम क्या है, The Voice Of The Rain, ठीक है। बारिश बता रही है कि मैं कौन हूँ हमारे पोएट को। तो let us start the detail explanation of this poem. And अगर आपको क्लास 11 इंग्लिश का फुल सिलेबस पढ़ना है एंड बाकी सब्जेक्ट्स का, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हो, सभी प्लेलिस्ट गिवन है। मैंने टर्म 1 टर्म 2 दोनों का सिलेबस पढ़ा दिया है, ठीक है। तो लेट्स स्टार्ट द पोएम। करते हैं पोएम का detail explanation. And who art thou said I to the soft falling shower. तो फर्स्ट टू लाइंस का मीनिंग जानते हैं। एंड हु आर्ट दाउ, यहाँ आर्ट मतलब क्या है, are. And who are thou मतलब है यू। तो तुम सोच रहे होगे ये क्या लिखा है, आर को आर्ट लिखा है, यू को दाउ लिखा है, इसका मीनिंग क्या है। तो गाइस ओल्ड इंग्लिश में जो है ऐसे वर्ड्स यूज करे जाते थे, ठीक है। तो पोइटिक लैंग्वेज में पोएट ने जो है यहाँ पे आर्ट यूज़ करा है आर की जगह एंड यू की जगह दाउ यूज़ करा है। ओल्ड इंग्लिश में ये दो लैंग्वेजेस के मिक्सचर करके हम वर्ड्स को यूज़ करते थे, ठीक है। तो यहाँ आर्ट का मतलब है आर एंड दाउ का मतलब है यू। तो पोएट कह रहे हैं हु आर यू, किसको कह रहे हैं, एंड हु आर यू किसको कह रहे हैं, यस यू आर राइट, बारिश को कह रहे हैं who are you. Said I, I कौन है, हमारे पोएट है। To the soft falling shower, soft falling shower मतलब जो प्यारी प्यारी सी बूंदें गिर रही थी ना बारिश की बौछार की, उसको मैंने बोला कौन हो तुम। Which strange to tell, which strange, strange मतलब क्या, उन्हें भी बड़ा अजीब लगा, स्ट्रेंज मतलब समथिंग, uh, जो आपको काफ़ी अलग लगे, अजीब लगे, ठीक है। Which strange to tell gave me an answer, और पोएट भी हैरान हो जाते हैं जब वो सॉफ्ट फॉलिंग शावर यानी कि रेन उन्हें रिप्लाई कर देती है, ठीक है। एज हियर ट्रांसलेटेड, तो पोएट कह रहे हैं अच्छा ठीक है, मुझे रेन ने जो भी बताया मैं आपको वो ट्रांसलेट करके बता रहा हूँ। तो देखते हैं क्या बताया रेन ने पोएट को। तो रेन कहती है I am the poem of earth said the voice of the rain. तो सबसे पहले रेन अपना डिस्क्रिप्शन कैसे देती है, जैसे मैं आपको कहती हूँ आई एम Simran Sahni, ठीक है, आई एम योर दीदी। तो जो है हमारे पोएट ने क्या कहा, हमारे पोएट को रेन ने क्या बताया, I am the poem of the earth said the voice of the rain, कि मैं धरती की पोएम हूँ, मैं धरती का म्यूजिक हूँ, I am poem of the earth, ठीक है। लेट्स सी आगे क्या बताती है रेन कि रेन कौन है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में अब रेन बताती है कि मैं कौन हूँ। एग्जैक्टली जो वाटर साइकिल का प्रोसेस है वो बताती है रेन कि मैं वाटर साइकिल का प्रोसेस पूरा करती हूँ, मैं ही पूरे अर्थ को जो है ब्यूटीफुल बनाती हूँ, मैं ही पूरे अर्थ को लाइफ देती हूँ। तो लेट अस सी क्या बताती है हमारी रेन। तो रेन कहती है eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. इसका मतलब क्या है, तो पोएट को रेन कहती है इटर्नल, इटर्नल मतलब फॉर एवर, डे एंड नाइट, हमेशा।
हमेशा आई राइज, राइज मतलब ऊपर जाना, ठीक है, मैं राइज करती हूँ इम्पाल्पेबल, इम्पाल्पेबल मतलब होता है अनछुआ, यानी कि जो है बिना टच करे किसी को मैं ऊपर जाती हूँ। समझ में आ रहा है पोइट ये जो है रेन क्या कहना चाह रही है? यस, रेन वाटर साइकिल बता रही है। सिक्स सेवन में पढ़ा था ना हमने, वाटर साइकिल होती है, समुद्र का पानी या किसी भी वाटर बॉडी का पानी में से वाटर वेपर्स जो है राइज करके ऊपर जाती है और ऊपर जाके क्लाउड्स फॉर्म होते हैं और फिर दोबारा से बारिश आती है। ये होता है वाटर साइकिल का प्रोसेस। तो वही हमारे को रेन एक्सप्लेन करिए थोड़ी पोएटिक लैंग्वेज में। एटर्नल, हमेशा ये वाटर साइकिल का प्रोसेस डे एंड नाइट चलता रहता है, तो वही चीज़ तो एक्सप्लेन कर रही है हमारे को, ये पूरा घूमता रहता है ना, ठीक है, ये बता रही है हमारे को rain. Eternal I rise impalpable, हमेशा मैं ऊपर जाती हूँ। इम्पाल्पेबल मतलब बिना किसी को टच करे। क्या वाटर वेपर्स को देख सकते हो या टच कर सकते हो? नहीं, हमें नहीं दिखता है, बट वो होता रहता है वाटर साइकिल का प्रोसेस। इम्पाल्पेबल मतलब अनछुआ, ठीक है, you can not touch it, ठीक है। तो eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, पूरे लैंड्स में से एंड सी, समुद्र में से या किसी भी वाटर बॉडी में से मैं राइज करके ऊपर जाती हूँ। कहाँ जाती हूँ? खुद बताया हमें ने, अपवर्ड टू हेवन, हेवन मतलब स्काई में जाती हूँ। Whence vaguely formed all together change and yet the same. और फिर क्या करती है? अपवर्ड टू हेवन यानी कि स्काई में जाती है और वहां जाके क्या करती है? वेगली फॉर्म्ड। वेगली फॉर्म से मतलब क्या है? ऊपर जाके मैं वेग वेग शेप्स बना लेती हूँ, यानी कि वेग मतलब होता है, अ, कुछ हो जिसकी कोई परफेक्ट शेप ना हो, तो अलग अलग सी शेप्स के क्या बना लेती है हमारी रेन, क्या बनाती है? बादल बनाती है। Whence vaguely formed all together change and yet the same, यानी कि मैं ऊपर जाती हूँ और अलग अलग शेप्स के क्या बनाती हूँ? बादल बनाती हूँ, जो दिखने में आपको सब अलग लगेंगे बट होते तो सब सेम ही है, ठीक है। आप किसी भी बादल को देखोगे कोई आपको सेम शेप का नहीं दिखेगा, हर किसी का ऐसा फेस होगा, किसी का ऐसा फेस होगा, सबकी शेप अलग होती है बट काम तो सबका एक ही होता है ना, तो शेप अलग होती है, अलग अलग दिखते हैं बट होते सब सेम है। कौन? हमारे बादल। तो यही हमारे को जो है रेन ने कहा, eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea, upward to heaven whence vaguely formed all together change and yet the same. Change हो जाती है उसकी जो फॉर्म है रेन की, पहले वाटर ड्रॉपलेट्स की फॉर्म में, वेपर्स की फॉर्म में ऊपर जाती है, आई मीन टू से, और वहां जाके क्या बन जाती है? क्लाउड्स बन जाती है, अलग अलग टाइप के क्लाउड्स जो दिखने में अलग होते हैं बट होते तो सेम ही है। तो आगे मूव करते हैं, आगे हमारे को जो है रेन क्या बताती है। फिर रेन कहती है I descend to leave the droughts atomies the of the globe. Descend मतलब नीचे उतर के आना, मूव डाउनवर्ड, डिसेंड मतलब मूव डाउनवर्ड। तो अब आगे रेन कहती है I descend to leave the drought, और फिर जब क्लाउड्स बन जाते हैं फिर क्या होती है? बारिश होती है, पता है हमारे को, तो वही बता रही है रेन कि जब मैं क्लाउड बन जाती हूँ उसके बाद मैं फिर से नीचे आती हूँ। I descend to lave, lave मतलब होता है धोना, किसी चीज़ को वॉश करना। मैं आती हूँ नीचे वॉश करने के लिए। अब क्या वॉश करने आती है? ड्रॉट। ड्रॉट आपको पता है सूखापन। अब जहाँ पे भी सूखापन पड़ा होता है, बारिश आती है, वहाँ सूखापन खत्म हो जाता है।
Atomies dust layer of the globes. Atomies मतलब छोटे छोटे पार्टिकल जो डस्ट के होते हैं, जो पूरे ग्लोब को ढक रखा होता है जिन्होंने, उनको भी मैं आके धो देती हूँ, वॉश कर देती हूँ। देखा है बारिश के बाद कितना साफ सुथरा हो जाता है सब कुछ, जो मिट्टी हमें नहीं दिखाई देती है बट वो होती तो है ना, छोटे छोटे एटम्स बहुत एटॉमीज होते हैं, वो सब धुल जाते हैं बारिश के आने से, ठीक है। एंड क्या करती है, and all that in them without me was seed only latent unborn. और क्या करती है रेन, जितने भी सीड्स होते हैं, पेड़ पौधा, उससे पहले क्या होता है, एक छोटा सा सीड होता है। सीड को बड़ा होने के लिए क्या चाहिए होता है, पानी चाहिए होता है। तो यही कह रही है रेन, मैं नीचे आके धरती पे गिरती हूँ और जितने भी सीड होते हैं उनको पानी मिल जाता है और फिर वो बड़े हो जाते हैं। अगर मैं नहीं आऊँगी नीचे तो क्या होगा, वो अनबॉर्न ही रह जाएंगे, यानी कि वो सीड से कभी पौधा और कभी पेड़ बनेगा ही नहीं। तो क्या करती है रेन, नीचे आके सबसे पहले ड्रॉट हटा देती है, जहाँ ड्रॉट होती है सूखापन हटाती है, धरती को धो देती है बिल्कुल ही, डस्ट पार्टिकल्स की लेयर हटा देती है और जितने भी सीड्स होते हैं उन्हें लाइफ दे देती है, पानी देकर उन्हें लाइफ दे देती है। लेट्स सी आगे हमारे को रेन ने क्या बताया है। And forever by day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it. तो लास्ट लाइन्स में रेन कहती है and forever day and night, हमेशा दिन रात मैं अपने ओरिजिन को लाइफ देती हूँ। अब रेन का ओरिजिन क्या है, अर्थ है, अर्थ से ही तो ओरिजिनेट हुई थी, तो मैं वापस अपने जो है ओरिजिन को लाइफ दे देती हूँ। कभी आपने देखा है बारिश आने के बाद ऐसा लगता है अर्थ रिजुवनेट हो गई है, इतनी सुंदर खिली खिली हरियाली सी लगने लगती है। तो वही कहते हैं वो कि forever day and night I give back life to my own origin and make pure and beautified. और ये तो आपको पता ही है बारिश आने के बाद अर्थ कितनी प्योर लगती है और सब कुछ कितना ब्यूटीफुल लगता है और हर कोई खुश हो जाता है जब हम बारिश देखते हैं, जब सब कुछ साफ सुथरा हो जाता है तो बाद में भी फील हैप्पी ना, वाओ कितनी पॉल्यूशन फ्री सा हो गया है। तो वही हमें रेन कह रही है। तो विद दिस आपकी ये पोएम कंप्लीट हो जाती है, यानी कि इस पोएम में रेन की कॉन्वर्जेशन कंप्लीट हो जाती है। अब आखिरी की जो लाइंस है, ये जो ब्रैकेट में है, ये पोएट ने बोली है और ये पोएट इसमें पता है क्या कर रहे हैं, ये अपने सॉन्ग को या म्यूज़िक को कंपेयर कर रहे हैं रेन से, ठीक है। तो एक तरीके का कंपैरिजन बनाया है हमारे पोएट ने सॉन्ग का और रेन का। तो देखते हैं क्या कंपैरिजन है, मैं आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन करती हूँ। तो एंड लाइंस में आप पोएट कहते हैं, अब रेन गई, रेन ने बात करना बंद कर दिया, ठीक है। अब पोएट कहते हैं for song issuing from its birth place after fulfilment wandering wrecked और unwrecked duly with love returns. तो पोएट कह रहे हैं जैसे रेन जो है निकलती है कहाँ से, अर्थ से निकलती है, बॉटमलेस सी से निकलती है, वैसे ही जो एक सॉन्ग होता है issuing from its birth place, issuing from its birth place मतलब सॉन्ग का बर्थ प्लेस क्या होता है, एक राइटर का, गायक का दिल, ठीक है, सिंगर के दिल में से एक सॉन्ग निकलता है, म्यूजिशियन के दिल में से एक सॉन्ग निकलता है। तो जो है एक सॉन्ग भी इसी तरीके से अपने बर्थ प्लेस से जो है बॉर्न होता है। जैसे रेन बॉर्न होती है ना बॉटमलेस सी में से ऊपर जाती है, वैसे ही एक सॉन्ग जो है किसी भी एक सिंगर के दिल में से बॉर्न होता है, ठीक है। आफ्टर फुलफिलमेंट, उसके बाद क्या करता है सॉन्ग काफ़ी सारे लोगों की अलग-अलग नीड्स को फुलफिल करता है। जैसे कि I am a music lover, I know the value of music. जब मैं सैड होती हूँ तो भी मुझे म्यूजिक सुन के अच्छा लगता है, जब मैं हैप्पी होती हूँ तो भी मुझे म्यूजिक सुन के अच्छा लगता है। हमारे अलग-अलग टाइप के म्यूजिक होते हैं, ठीक है, जो हमें अलग-अलग तरीकों से फुलफिल करते हैं, ठीक है। तो यही वो पोएट कह रहे हैं कि एक गाना जो एक गायक के दिल से निकलता है वो सबको अलग-अलग तरीके की फुलफिलमेंट देता है। वॉन्डरिंग, इधर उधर घूमता है पूरे वर्ल्ड में। अब आपको पता है वी आर सो एडवांस, हम इधर उधर कोई सा भी गाना सुन सकते हैं, ठीक है, कोई भी किसी भी सिंगर का गाना हम अपने घर बैठ के एंजॉय कर सकते हैं। और आज से नहीं, हमेशा से ही वो पूरे में वॉन्डर घूमता है इधर उधर। लिखा तो एक सिंगर ने है उनके अपनी मर्जी से, उनके दिल से, बट सुनते कौन है, पूरी दुनिया उसको सुनती है। वॉन्डर करता है एक सॉन्ग पूरी दुनिया में, तो वही वो कह रहे हैं वॉन्डर करता है। जैसे हमारी अर्थ वॉन्डर, अर्थ पे जो ये बारिश होती है हमारी, वो भी तो वॉन्डर करती है, पहले ऊपर जाती है, फिर बादल बनती है, फिर नीचे आती है, फिर ऊपर जाती है। वैसे ही एक गाना भी वॉन्डर करता है। रेग्ड और अनरेग्ड, रेग्ड मतलब किसी को अच्छा लगेगा, किसी को अच्छा नहीं लगेगा। कोई गाने होते हैं, अब ऐसे ही होता है किसी सिंगर का कोई सॉन्ग है, किसी को अच्छा लगेगा, किसी को अच्छा नहीं लगेगा, कोई उस पर ध्यान देगा, कोई उस पर ध्यान नहीं देगा। ऐसे ही जब रेन होती है तो किसी को अच्छा लगता है, किसी को अच्छा नहीं लगता, बट एक सॉन्ग भी अपना ही काम करता है फुलफिलमेंट देने का लोगों को, और रेन भी अपना काम करती रहती है। And duly with love returns, and at the end क्या होता है, जैसे रेन वापस डिसेंड करके अपने अर्थ को ओरिजिन दे देती है ना, अपनी अर्थ को फिर से जो है रिजुवनेट कर देती है, वैसे ही जो एक सॉन्ग है वापस कहाँ पहुँच जाता है, ड्यूली विद लव, प्यार के साथ में जो सिंगर है उनके दिल में वापस आ जाता है। कैसे आ जाता है, एप्रिसिएशन की फॉर्म में। आप अपने किसी फेवरेट सिंगर के बारे में सोचो, जब उनका सॉन्ग आपको अच्छा लगता है तो आप उन्हें अप्रिशिएट करते हो, you feel good for them, आप उनके फ़ैन बन जाते हो, आप उन्हें अप्रिशिएट करते हो, तो वही उनके लिए एक सेंस ऑफ अचीवमेंट होती है। एंड ड्यूली विद लव उनका गाना या फिर उनका जो सॉन्ग है लव की फॉर्म में उनके पास वापस पहुंच जाता है। जैसे कोई कोई गाना जो है इधर उधर घूमा, कुछ लोगों को पसंद आया, कुछ को नहीं भी आया, तो जिनको पसंद आता है वो जो है उसको जो है अप्रिशिएट करते हैं सिंगर को, और ड्यूली विद लव जो वर्क है, जो उसको अप्रिसिएशन मिलता है वो किसके पास पहुंच जाता है, सिंगर के पास। तो विद दिस ये कंपैरिजन पोएट ने दिखाया कि जैसे अर्थ जो है फिर से समा जाती है, जैसे रेन फिर से समा जाती है अर्थ के अंदर, उसे ब्यूटीफाई कर देती है, वैसे ही सिंगर का जो गाना होता है उनके पास वापस आ जाता है अप्रेजल की फॉर्म में और उनको हैप्पी कर देता है। तो विद दिस आई होप ये पोएम बहुत ही सुंदर पोएम थी, आपको समझ में आ गई होगी। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में जिसमें हम अपना नेक्स्ट चैप्टर डिस्कस करेंगे। तो with this bye bye, take care, best of luck. Description box filled with all the videos. Okay, मैंने टर्म टू की जितनी भी वीडियोस है, टर्म वन का जितना भी सिलेबस है सब पढ़ा दिया, आप जाके पढ़ सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है, मेरी INSTAGRAM ID का लिंक गिवन है जहाँ पे मैंने सभी चैप्टर्स के नोट्स अपलोड करे हैं, MCQ question, important question upload करें। तो अगर आप इंस्टा यूज़ करते हो तो आप स्टडी मटेरियल अगर आपको चाहिए इंग्लिश का तो आप चेक कर सकते हो।
Plus guys,
If you want to learn poetic devices, हमारी हर पोएम के लिए सबसे मेन क्वेश्चन Poetic Devices पे आ सकता है। तो अगर आपको Poetic Devices लर्न करने की सिमली क्या है, मेटाफर क्या है, तो उसके लिए 10 मिनट्स की एक वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट करी है, जिससे काफ़ी बच्चों ने अपने Poetic Devices लर्न करे हैं। तो जल्दी से आप जाके लर्न नहीं करें, समझें, आप जाके उस वीडियो को देखो, आपको खुद से समझ में आ जाएगा एंड then आप खुद से पहचान जाओगे कि इस पोएम में भी कौन कौन से Poetic Devices use हुए हैं।
so go and check out description.
तो the description box and I will meet you in the next.